कहा जाता है कि रामलीला का मंचन ऋषि मुनियों की प्रेरणा से शुरू हुआ था। ये परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। इसी क्रम में नई दिल्ली में रामलीला का आयोजन करने वाली एक कमेटी है, जिसे लव कुश रामलीला कमेटी के नाम से जाना जाता है। लव कुश रामलीला कमेटी खुद को देश की सबसे प्रसिद्ध रामलीला कमेटी मानती है, लेकिन आज के समय में यह रामलीला अपनी परंपरा पर कितनी खरी उतरती है, यह सवाल हम नहीं उठा रहे हैं, बल्कि आपको एक ऐसी घटना दिखा रहे हैं जिससे आप खुद इस पर विचार कर सकें। लव कुश रामलीला कमेटी द्वारा हाल ही में आयोजित रामलीला में भगवान परशुराम का किरदार निभाने के लिए सांसद मनोज तिवारी को चुना गया, जिसमें रामलीला के मंच पर भगवान परशुराम का अभिनय करते समय मनोज तिवारी चप्पल पहने हुए नजर आए। यह बात सर्वविदित है कि भगवान परशुराम हमेशा खड़ाऊ पहनते थे या फिर नंगे पैर ही रहते थे। सांसद मनोज तिवारी द्वारा चप्पल पहनकर इस महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करना न केवल हिंदू धर्म की आस्था को ठेस पहुंचाता है, बल्कि भगवान परशुराम और रामायण का भी अपमान करता है। हिंदू धर्म में भगवान परशुराम का एक विशिष्ट स्थान है। उन्हें भगवान विष्णु का छठा अवतार माना जाता है और उनके बिना रामायण और महाभारत की कल्पना भी नहीं की जा सकती। भगवान परशुराम का जीवन आदर्श और धर्म का प्रतीक माना जाता है। वे बाल ब्रह्मचारी थे। भगवान परशुराम हिंदू धर्म में विशेष महत्व रखते हैं। ऐसे में रामलीला के मंच पर उनका किरदार निभाने वाले व्यक्ति का दायित्व है कि वह भगवान परशुराम की छवि को धूमिल न होने दे। यदि विचार जाए तो सांसद मनोज तिवारी का चयन इस भूमिका के लिए उपयुक्त नहीं था, क्योंकि उन्होंने अपने अभिनय करियर के दौरान कई अश्लील और फूहड़ गानों का संपादन और गायन किया है। जिस व्यक्ति ने अपने अभिनय के माध्यम से अश्लीलता और फूहड़ता परोसी हो, उसके द्वारा भगवान परशुराम का किरदार निभाना निंदनीय है। इसके अलावा रामलीला के मंच पर चप्पल पहनकर भगवान परशुराम का अभिनय करना न केवल उनका अपमान है, बल्कि रामायण और रामलीला की गरिमा को भी ठेस पहुंचाता है। सांसद मनोज तिवारी को धर्म और आस्था की गरिमा का सम्मान करना चाहिए और इस प्रकार के कृत्यों से बचना चाहिए। नई दिल्ली से विठल बंसल की रिपोर्ट देखते रहिए आपका अपना चैनल Aanchalik Khabre, अपनों की खबर आप तक।